मैं यहां आ रहा था तो एक दूखत खबर भी मिली आज मुलाएमसी आदव जी का नीदन हो गया है मुलाएमसी आदव जी उनका जाना देश के लिए एक बहुत बड़ी उक्षती है मुलाएमसी जी के साथ बेरा नाता बड़ा विशेश प्रकार का रहा है जब हम दोनों मुख्यमंत्री के रूप में मिला करते थे बेबी और मैं भी दोनों के प्रति एक अपनत्व का भाव अनुभव करते थे और दोहजार चौदा में जब भारतिय जनता पार्टी ने चौदा के चुनाव के लिए मुझे अधान मंत्री पद के लिए आशिरवात दिये तो मैंने विपक्ष में भी जो लोग थे जिनसे मेरा पहले से परिच्च था ऐसे कुछ महानुभावों को जो देश के वरिष्ट राज लेता थे राज लिती ग्रूप से हमारे विरोधी थे लेकर उन सब को फोन करके आशिरवात लेने का मैंने एक उपरकम किया था और मुझे आध है उस दिन मुलायम सिंग जी का वो आशिरवात कुछ सना के दो शब्ड़ वो आज भी मेरी अमानत है और मुलायम सिंग जी के विशेशता रही कि 2013 में मुझे उन्होंने जो आशिरवात दिया था उसमें कभी भी उतार चड़ाव नहीं आने दिया होर राजनितिक विरोधी बाते के बीज भी जब 2019 में पार्लामेंट का आकरी सत्र था पिछली लोगसभा का और सौसद के अंदर मुलायम सिंग जी जैसे बरिष्ट नेता उन्होंने खड़े होकर के पार्लामेंट में जो बात बताई थी कोई देश के किसी भी राजनितिक कारकरता के जीवन में बहुत बड़ा आशिरवात होता है उन्होंने सौसद में खड़े होकर के कहा था कोई लाग लगबेगेट के बीना कहा था राजनितिक आटा पाटा के खेल के बिना कहा था उन्होंने कहा था मोदी जी सबको साथ ले करके चलते हैं और इसलिए मुईर जे पक्का विश्वास है कि वो 2019 में फिर से चुनकर के देश के प्रधान मंत्री बने के कितना बड़ा दिल होगा जो मुझे जब तक जिवित रहे जब भी मोका मिला उनके आशिरवाद मिलते रहे मैं आज आदर्निय मुलायम सींजी को गुजरात की इस धर्ती से मान नर्वजा के दर्ष से उनको आदर पूरवक भाव बिनीस्तर थांजली देता हूँ मैं इश्वर से प्रार्षरा करता हूँ उनके परिवार उनके समर्थकों को ये दूख सहने की शक्ती देए प्राषरा उनके भूरवक करते हैं झाल झाल